आज के वीडियो में आप लोगों को बता रही हूँ घर पर आप hydra facial के जैसा Glow कैसे पा सकते हैं और वो भी पार्लर से कई गुना ज़्यादा बेहतर आपको निखार मिलेगा। स्किन इतनी ज़्यादा ग्लोइंग, ब्राइटनिंग, वाइटनिंग दिखने लग जाएगी। साथ में आप लोगों के लिए एक DIY क्रीम भी शेयर कर रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलने वाले हैं आज की जो होम रेमेडी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपकी स्किन पे कालापन बहुत ही ज़्यादा होते जा रहा है, स्किन पे डलनेस हो गई है, झुर्रियाँ हो गई है, रिंकल्स फाइनेंस की वजह से उम्र से काफ़ी अधिक दिख रहा है ना, तो आज का ये फेशियल आप करके देखिए, एक बार में ही आपकी स्किन की दो चार शेड लाइटन होंगी। साथ ही स्किन पे तेजी से निखार आएगा, चमक आएगी, स्किन एकदम शीशे की जैसी चमकदार दिखने लग जाएगी। तो बने रहेगा वीडियो में, पूरा वीडियो जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज की होम रेमेडी जो कि है facial at home. बहुत ही आसान और सरल तरीका बता रही हूँ आप लोग को घर पर फेशियल करने का, और हाँ साथ में कोई खर्च भी नहीं है, किचन के आइटम से आप फेशियल कर सकते हैं। सबसे पहले स्किन को अच्छे से साफ कर लेना है, आप चाहे तो कोई भी फेस वॉश यूज कर सकते हैं। उसके बाद गर्म पानी में कपड़े को डाल करके निचोड़ करके इस तरीके से आप स्टीम ले सकते हैं। हल्का सा स्टीम हमें लेना है दो चार मिनट के लिए, या फिर आप गर्म पानी में कपड़े को डुबो करके हल्के हाथों से पोंछ भी सकते हैं स्किन को। इससे स्किन के पोर्स जो है वो ओपन हो जाएगी, जिसके बाद हम अगली प्रक्रिया करने वाले हैं उसमें अच्छे से साफ हो जाएगी और एकदम skin brightening दिखने लग जाती है। स्टीम करें ना तो बहुत ही बेहतर रिजल्ट्स आपको मिलते हैं। तो उसके बाद हम ये करने वाले हैं फेस की क्लींजिंग, स्क्रबिंग और साथ में मसाज। तो उसके लिए हमने लिया है क्रीम। यह दूध या दही के ऊपर का पार्ट्स आप ले सकते हैं। मैंने दूध के ऊपर का पार्ट्स लिया है, उसमें कुछ चावल का आटा मिला देना है, लगभग एक डेढ़ चम्मच के आसपास। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी हनी भी ऐड कर सकते हैं अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो, लेकिन ऐसे ही मलाई जो है ना बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। थोड़ा सा मैं इसमें रोज़ वाटर भी ऐड कर ले रही हूँ ताकि अच्छा सा पेस्ट बन जाए और इससे मसाज करने में आसानी हो, स्किन की सफाई बहुत ही बेहतर तरीके से हो जाती है। तो स्टीम लेने के बाद ये हमें करना है बहुत ही ज़्यादा आसान और कुछ ज़्यादा स्टेप्स भी हमें फॉलो नहीं करने हैं। बस इस रेमेडी को लगाना है हल्के हाथों से मसाज करते हुए। मलाई जो है स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज करती है, नरिश करती है, साथ में डीप क्लीन भी करती है, क्योंकि दूध और दही जिस तरीके से हमारे स्किन के लिए फ़ायदेमंद है उसी प्रकार से मलाई भी, और स्पेशली ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है आज की ये फेशियल। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप हल्के हाथों से मसाज करें और चावल का आटा जो है अच्छे से स्किन को एक्सफोलिएट करता है और एकदम कोरियन के जैसे स्किन पे चमक देता है, लाइट देता है, कोरियन glass skin हो जाती है। हल्के हाथों से आपको मसाज करना है, बिल्कुल भी ज़ोर से नहीं करना है, नहीं तो आपको रैशेज हो सकती है। चावल का आटा जो हल्की सी खुरदरी होती है इस वजह से। मैंने वीडियो को थोड़ा सा स्पीड कर दिया है फ्रेंड्स, इसलिए आप लोग को लग रहा होगा कि मैं ऐसे ही जल्दी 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 मैं कर रही हूँ, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कुछ स्टेप्स आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, इसको आप फॉलो करके आप सेल्फ मसाज कर सकते हैं, खुद का फेस मसाज कर सकते हैं, खुद का फेशियल कर सकते हैं घर पर। तो बहुत ही सिंपल होम रेमेडीज़ है जो आप लोगों को बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर आप मसाज करें ना तो रिंकल्स, फाइन लाइन्स दूर हो जाती है, स्किन पे जो भी डेड सेल्स हैं ना वो निकल जाते हैं, मैल, कालापन, डर्ट, डस्ट, धूल धूल जो भी स्किन पे जमी हो, टैनिंग, वो सब खत्म हो जाएगी। साथ ही स्किन टाइट होने लगती है, स्किन यंग होने लगती है और एकदम शीशे के जैसी चमकदार दिखने लग जाती है। हल्के हाथों से मसाज करना है आपको लगभग पाँच सात मिनट के जितना, और उसके बाद जब ये रेमेडी अच्छे से स्किन पे ऑब्जर्व हो जाती है, सूख जाती है, उसके बाद हमें इसको रिमूव करना है। बीच बीच में आप थोड़ी सी रेमेडी ले सकते हैं, नहीं तो रोज वाटर अपने हाथ पे लगा करके इस तरीके से आप मसाज करें, आपकी स्किन एकदम टाइट, चवा और खूबसूरत होने लगेगी। स्किन में जो कसाव है ना बहुत ही तेज़ी से आने लगेगा, कोलेजन जो है वो बरकरार रहती है, स्किन पे बनी रहेगी और कोलेजन की वजह से स्किन बहुत ही ज़्यादा डल और झुर्रियों वाली दिखने लग जाती है, बूढ़ी लटकी हुई दिखने लग जाती है। तो इस तरीके से आप फेशियल करें, हफ्ते में एक बार भी कर लेते हैं ना, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे, नहीं तो महीने में दो बार तो ज़रूर करिए। तो लगभग पाँच सात मिनट से थोड़ा ज़्यादा ही मैंने मसाज कर लिया था। उसके बाद गीले कपड़े से पोंछ ले रही हूँ। स्किन पे इतना ज़्यादा चमक आ जाएगा ना, इतना ज़्यादा चमक आ जाएगा, सचमुच आपको लगेगा नहीं कि अभी तो सेकेंड स्टेप बाकी है करना हमें। उसके बाद एक नाइट क्रीम भी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। स्किन एकदम शीशे के जैसी चमकदार दिखने लग गई थी जब मैंने ये स्क्रब और ये क्लींजिंग वाली जो प्रोसेस है ना, थ्री इन वन हमने करी है। तो साथ में स्किन की क्लींजिंग भी हो गई, स्क्रबिंग भी हो गई और मसाज भी हो गया। तो है ना कमाल का आइडिया। तो इस तरीके से आप भी फेशियल जरूर करिए। तो अब ये फेस पैक हम अप्लाई कर लेने वाले हैं, जिसके लिए जिसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक चुकंदर को छील करके उसको कद्दूकस कर लेना है, एकदम बारीक सा कद्दूकस करना है, नहीं तो आप पेस्ट भी बना सकते हैं या फिर आप चुकंदर का जूस ले सकते हैं, या फिर आप जिस तरीके से चाहे चुकंदर आप यूज़ करें ना, स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। स्किन पे इंस्टेंटली चमक लाती है, स्किन पे गुलाबी सा निखार आ जाता है और खिली खिली चमकदार टाइट स्किन हो जाती है, ग्लोइंग ब्राइटनिंग स्किन हो जाती है। लगभग दो बड़े चम्मच हमें लेने हैं चुकंदर कद्दूकस की हुई। उसके बाद फ्रेश दही इसमें ऐड करना है। आप चाहें तो दही की जगह कच्चा दूध भी ले सकते हैं, अगर आपकी स्किन को दही सूट करता है दही लीजिए। उसके बाद इसमें हनी ऐड कर लेनी है। तो वीडियो स्किप हो गई थी तो इसलिए मैंने हनी फिर बाद में डाला है। वैसे आप एक बड़ा चम्मच हनी इसमें डाल लीजिए अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो। वैसे अभी का जो सीजन है ना, स्किन ड्राई और खिंची खिंची दिखने लग जाती है, तो उसके लिए रेमेडी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होने वाली है सचमुच। उसके बाद इसमें हमने एक चम्मच शुद्ध चने का बेसन ऐड किया है और बेसन तो मेरे स्किन पे इतना ज़्यादा निखार लाता है, बहुत ही ज़्यादा मेरे स्किन के लिए बेस्ट है बेसन। वैसे तो आप भी ट्राई करके देखिएगा, आपको ऐसा लगेगा ना कोई भी फेस वॉश वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
स्किन पे अलग से कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी वैसा कुछ भी। बेसन से अगर आप रोज़ चेहरे को धोए तो ऐसे स्किन बहुत ही ज़्यादा चमकदार दिखने लगेगी। साथ ही स्किन से डार्क स्पॉट्स, पिगमेंटेशन की समस्या दूर होती है, डलनेस दूर होती है, स्किन बहुत ही ज़्यादा टाइट ब्राइट दिखने लगती है। और ये बीटरूट का फेस पैक जब आप बनाए ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। पिंक पिंक फेस पैक लगाइए, उसके बाद पिंक पिंक गुलाबी निखार भी चेहरे पे उस तरीके से आता है और बहुत ही ज़्यादा मतलब स्किन के लिए ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा है सचमुच। तो आप वीक में 2-3 दिन ज़रूर इस फेस पैक को ही सिर्फ लगा सकते हैं। अगर आप फेशियल नहीं करना चाहे तो इस तरीके से भी आप फेस पैक लगा सकते हैं, कुछ भी अलग से मार्केट से नहीं लीजिए, स्किन के लिए भी अच्छा होगा और साथ में पैसे भी बचत होंगे। जिस तरीके से चुकंदर हमारे स्किन के लिए फ़ायदेमंद होता है ना, इस तरह से स्किन पे भी लगाए तो उतना ही ज़्यादा असर दिखता है। पूरे फेस पे नेक पे अच्छे से हमने अप्लाई कर लिया है, मोटा सा लेयर लगा लिया है और 20-30 मिनट के लिए हमें रहने देना है इस रेमेडी को लगा करके। उसके बाद लाइव रिजल्ट्स आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, तो बने रहिए और देखिए किस तरीके से इसको रिमूव करके आप लोग को बता रही हूँ और कितना ज़्यादा स्किन पे चमक आएगा, निखार। और सचमुच स्किन की 2-4 शेड तो ऐसे ही लाइट होती हुई नजर आएगी और एक बार में इतना ज़्यादा चमक, इतना ज़्यादा निखार पा करके ना आप भी बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे। तो नॉर्मल पानी से चेहरे को धो लेना है और उसके बाद हम एक DIY क्रीम भी अप्लाई करेंगे अपने स्किन पे, अपने फेस पे, जो कि स्किन को बहुत ही ज़्यादा फेयरनेस और वाइटनिंग बनाती है। तो ये फेशियल करने के बाद देख लीजिए किस तरीके से स्किन पे Glow आया है, किस तरीके से स्किन एकदम शीशे के जैसी चमकदार दिख रही है। तो सांवले स्किन वालों के लिए, साथ में ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत ही बेस्ट फेशियल है। घर पर आप फेशियल कर सकते हैं और ये जो सिंपल होम रेमेडीज़ है ना, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट देती है सचमुच, और कोई पैसे भी खर्च नहीं होते। तो ये जो क्रीम मैं लगा रही हूँ, तो अभी रिसेंटली आप लोग के साथ वीडियो शेयर की हूँ, वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एलोवेरा जेल से हमने ये क्रीम बनाई थी जो कि स्किन को बहुत ही ज़्यादा गोरा निखार देती है, टाइट जवार खूबसूरत बनाती है, स्किन को बहुत ही तेज़ी से जो है ना लाइटन बनाने में हेल्प करती है। सांवले स्किन वालों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, वैसे ऑल स्किन टाइप्स है। और दिन में आप सनस्क्रीन ज़रूर लगाइए, कोई अच्छा सा मॉइस्चराइजर चूज़ कर लीजिए अपने लिए। उसके बाद जब भी आप क्रीम अप्लाई कर रहे हैं तो अपर डायरेक्शन में इस तरीके से मसाज करते हुए क्रीम लगाएं। <clears throat> जितनी भी स्किन की डार्कनेस है वो दूर हो जाएंगी, डार्क सर्कल्स ये सब की समस्या खत्म होगी, स्किन एकदम गोरी बेदाग चमकदार दिखने लग जाएगी और आपके स्किन से जितने भी पिगमेंटेशन डार्क स्पॉट्स की समस्या वो सब दूर होंगी। फ्रेंड्स आई होप आप लोग को आज का वीडियो ना काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा, आज की फेशियल। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद आप लोगों का, और बने रहेगा हमारे साथ, जुड़े रहेगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिए क्योंकि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और बिना मेकअप देख सकते हैं, एक सिर्फ बिंदी हमने लगाई है और कितनी ज़्यादा स्किन पे चमक है, Glow है कि लग रहा है हमने कोई मेकअप किया है। तो इस तरीके से बिना मेकअप भी नेचुरल खूबसूरती को दिखाइए, बहुत ही ज़्यादा दिल खुश हो जाता है सचमुच। और मुझे तो मेकअप करना भी उतना ज़्यादा पसंद नहीं है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.